Hi everyone, welcome back to Lectures. So आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि जो नेशनल स्कॉलरशिप स्कीम है उसकी लास्ट डेट एक्सटेंड हो चुकी है। सो सेंट्रल स्कीम्स, यूजीसी, आईसीटी या फिर स्टेट स्कीम की बात करें तो सभी की लास्ट डेट एक्सटेंड हुई है। एंड अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया होगा जस्ट because कि एडमिशन ही नहीं होगा। बहुत सारे ऐसे यूजी या पीजी लेवल पे एडमिशन नहीं हो रही है क्योंकि अभी तक एंट्रेंस एग्ज़ाम का जो पूरा प्रोसेस होता है वही ख़त्म नहीं हुआ है, ठीक है। तो काउंसलिंग अभी चल ही रहा है, तो इस वजह से भी आपका जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड हुआ है। तो जिन लोगों ने भी अभी तक अप्लाई नहीं किया है ट्वेल्थ लेवल पे, टेंथ लेवल पे या फिर पोस्ट मैट्रिक के लिए, यहाँ पे डिफरेंट कैटेगरी में डिफरेंट स्कॉलरशिप स्कीम है, तो आप अपने क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग या कैटेगरी वाइज स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो, यहाँ पे सेंट्रल स्कीम्स में आप देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स में डिफरेंट स्कॉलरशिप स्कीम है, प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक या merit cum means scholarship, Begum Hazrat Mahal national scholarship, सभी यहाँ पे मोस्टली जितने भी स्कॉलरशिप्स है सभी स्कॉलरशिप पे डिफरेंट वीडियोज़ है, जिसका एक प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 15 दिसंबर 2021 अप्लाई करने की जो लास्ट डेट रहेगी वो 15 दिसंबर रहेगी और आपका जो इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन की जो लास्ट डेट रहेगी वो यहाँ पे 31 दिसंबर 2021 दिया गया है। तो हो सकता है कई स्टूडेंट ऐसे हों जिन्होंने अप्लाई कर लिया हो बट इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन ना हुआ, तो वो अब कर सकते हैं। 31 दिसंबर 2021 आपकी लास्ट डेट रहेगी, इंस्टीट्यूट पे जाके आपको वेरिफिकेशन करना होता है, ठीक है। तो इस डेट से पहले आपको वेरीफाई करना है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं सभी स्कॉलरशिप के लिए यहाँ पे लास्ट डेट एक्सटेंड हुई है। Department of empowerment of persons with disabilities, जो भी पीडब्ल्यूडी से बिलोंग करते हैं वो यहाँ पे बेसिकली अप्लाई कर सकते हैं, प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक या फिर scholarship for top class education. तो देख सकते हैं 15 दिसंबर लास्ट डेट हुआ है और वेरिफिकेशन जो होगा आपका डिफेक्टिव और इंस्टीट्यूट लेवल पे वो आप यहाँ पे देख सकते हैं 31 दिसंबर। बाकी यहाँ पे सारी स्कॉलरशिप स्कीम की लास्ट डेट एक्सटेंड हुई है। Ministry of social justice and empowerment 15 December, ministry of labour and employment इसकी भी 15 दिसंबर। इसी तरीके से ministry of tribal affairs, department of school education and literacy, department of high education में आप देख सकते हैं सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, इस पर भी सेपरेट वीडियो है। और इसके बाद ये सारी देख सकते हैं आप NEC that is North Eastern Council, जो लोग भी अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, असम, मिज़ोरम, मेघालय या मणिपुर से बिलोंग करते हैं वो यहाँ पे बेसिकली अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हम बात करें यूजीसी एआईसीटी स्कीम की तो एमएचआरडी में डिफरेंट स्कॉलरशिप स्कीम है, इन सभी पे वीडियो है। और इसके बाद यहाँ पे एआईसीटी में भी uh, जो लोग भी बीटेक बीई कोर्स कर रहे हैं, टेक्निकल कोर्स अगर आप कर रहे हैं तो यहाँ पे आप एआईसीटी में अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो आप एक बार देख लीजिएगा क्योंकि वहाँ पे हमने डिटेल एलिजिबिलिटी कंडीशन को डिस्कस किया हुआ है और अगर आप एक भी कंडीशन को मिस करते हैं then आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं और क्या प्रोसेस रहेगा अप्लाई करने का वो सारा कुछ वहाँ पर है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्रगति स्कॉलरशिप, डिप्लोमा एंड डिग्री लेवल के लिए दोनों के लिए है, ठीक है। तो अगर आ, अभी तक आपने किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन नहीं लिया है तो फिफ्टीन दिसंबर अभी फ़िलहाल लास्ट डेट है। हो सकता है ये और भी एक्सटेंड हो जाए, लेकिन अभी के लिए फिफ्टीन दिसंबर लास्ट डेट है। एंड uh, हो सके तो आप सारे डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करके रख लीजिए, जब भी आपका एडमिशन हो तब आप डायरेक्टली यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फ़िलहाल आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं एंड अप्लाई करने का जो पूरा प्रोसेस है उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो है, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन आप अभी कर सकते हैं, बाकी जो मेन फॉर्म होता है वो बाद में भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। एंड उसी तरीके से यहाँ पे स्टेट स्कीम्स की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आसाम में thirty first December two thousand twenty one last date रहेगी। सो स्टेट वाइज के लिए आप यहाँ डिफरेंट जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उसके लिए यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसकी लास्ट डेट आप देख सकते हैं जैसे कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक फॉर्म फिलिंग का जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड हुआ है और इंस्टीट्यूट या फिर डिफेक्टिव वेरिफिकेशन की जो लास्ट डेट है वो आप यहाँ पे देख पाएंगे फिफ्टीन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू है, ठीक है। कुछ स्टेट ऐसे भी है जिसका एप्लीकेशन क्लोज हो चुका है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे ऐसे ही गवर्नमेंट एंड प्राइवेट स्कॉलरशिप से रिलेटेड या करियर रिलेटेड वीडियोस आती है। ओके, अगर आप फ्रेश अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे डायरेक्टली आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद कुछ कंडीशंस होंगी, एक्सेप्ट करने के बाद आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। अगर आप रिन्यू करना चाहते हैं तो लॉगिन पे जाएंगे और, और यहाँ पे आपको ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू सेशन के लिए आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और कोई डाउट है नेशनल स्कॉलरशिप से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर आप हमें INSTAGRAM पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे कोई भी कोर्स परस्यू कर रहे हैं और आपको ये समझ में नहीं आ रहा कि कौन सा स्कॉलरशिप स्कीम आपके लिए बेटर रहेगा, तो उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो है जिसमें हमने ऑलमोस्ट टेन प्लस स्कॉलरशिप्स के बारे में बात की हुई है। तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, आई बटन में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। So thank you so much and take care.